नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस 24 फर्स्ट एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ मान विठाकुर शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से श्यम योगी आदितनात आज गाजीपुर के चुनावी दौरे पर थे आज जमानिया विधान सवा के गेहमर में उन्होंने प्रत्यासी सुनीता सिंग के लिए जनसवा की और कहा कि भारत का कर्मकांड भी रक्षा का माध्यम बनता है महरेसी विश्वा मित्र ने उस काल खंड में रावर के आतं को देख कर तैकिया था और जिनको सन्यासी ने भी कहा था कि निशाच चिर पापी हम सभी को जब मैं गाजीपुर के बारे में सोचता हूँ उन सरकारों को याद करिये क्या-क्या इस्तित थी उन्हें नौजवान आपने मौ में देखा था कैसे राम नीला को लेकर बिवाद परदकिया गया था और वहें माफिया खुली चीप में तमंचा लहरा रहा था व्यापारियों की दुकाने और घरों को जलाते हुए पूरे मौ को दवंग की आग में जोग दिया था उस समय समाजवादी पार्ट अजवा वीलचेयर पर गिड़ गिड़ा रहा है हमारा बुल्डोजर बोलता नहीं करता है गह मर्देश को सबसे ज़्यादा सैनिक देने वाला गाउं है 2017 के पहले बिजली किस तरह की मिलती है सब को पता है पिछली सरकारों में केवल ईद और मोहरम में बिजली आती थी और प्रदीव शर्मा की भारत का कर्मकांद भी राश्र रक्षा का माध्यम बनता है यह महरसी विश्वामित्र ने उस ताल खंड में रावन के आतंग को देख करके वैगिया था और जिसको सब्सक्राशी ने भी कहा तिकादी तने माचिंता व्यापी हर इबिनो मरहिना मिस्ज पापी हम सब को भी महरसी विश्वामित्र की राश्ट रक्षा यक्यपेस्टे सहवागी बना पड़ेगा और इसी डियाजिवे जवानिया में आप सब का अवहान करने के लिए आया है अब याद करिए है जब मैं आपके काजीपुर की चर्चा करता हूं आपके याद करिए क्या क्या इस्थियां हो गई है क्या कर रही तिसली सरकारे कि उआने पिशिताने थी है नौजवं भी चिंताने वइप अन्दभावा नहीं है अटवटा किशानों की भी चिंताने के कि रूंचे कर्यक्यद्वयек जितन एजिए ने उनकी संबेदना इन सब कि नहीं बने कि इसमेदना थी पेशेवर माप्या और अपराज्मा के नूबी एक दुर्णाम के माप्या जवाद के इस गाजी पूर से टड़ा हुआ है और समाजवाली पार्टी और बौज़न समाजवाली पार्टी जिसकी सल्टा होती थी भी पूल के तरह वहाँ चपक जाता था और फिर कैसे आपने देखा होगा मोग के उखटना समाजवाली पार्टी की सरकार की कैसे मोग के अंदर राम लिला की आयोजन को लेकर के विवाद ख़़ा किया गया और वाधिया अपने खुली जीत में तमंचा लहराते वे जा रहा है यादों के घरों को हरिजनों के घरों को पुस्वाहां परिवारों को सोनकर घरों को आग लगाते वे प्यापारीयों के प्रतिष्थानों को आग लगाते वे जलाते वे पुरे बॉपो दंगों की आग में छोन्दिका काम किया था और उस समय की सराज़ानी पार्टी की सरकार उस माफिया के सामने एक कीड़ी की तरे रहें रही थी और आज आप देख रहे होंगे भारती जनता पार्टी को आपने समर्थन दिया आज वही माफिया सरकार के सामने कीडिक तरफेंगता है आज आप देख रहे होंगे जो माफिया करी कलंचा लहरागर के खुनी चीप में जाकर के विवस्ता को चनौती देता था आज भी छेर में गिर डड़ाता था हमारा दूल जब बोहता ने ही किरीब अपनों की बड़े-बड़े माफियों की बोलती दो बखेता अच्छा मुझे एक बार बताओ गहमर्ग देश के अंदर सरवादिक सीनिक मेले वादा गाउन है लेकिन क्या 2017 के पहले आपको बिजली मिलती थी क्या तो को सजी मुलना मिलती थी और आज आदा रही है ना तो 2017 के पहले बिजली की भी जाति और मज़र्भा करती इद और मुहर्भा में बिजली आती थी और बोली पिपाउदी में काया पूजा थी मैसेज भोलना हो ना सपा बसपा की सानगोती और संबेदना काव गरीद किसान होज़वान महलाओं के लिए नहीं थी आज की खबरों में बस इतना ही देखते रहिए नमस्कार